दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बनने वाले नए और सार्थक शब्द को समास कहा जाता है। समास का मतलब होता है संक्षिप्तीकरण होना, यानी किसी भी शब्दों का संक्षिप्त रूप जो होता है उसे समास कह सकते हैं। समासिक शब्दों को विभक्ति सहित अलग अलग कर दिया जाता है तो इसे विग्रह कहा जाता है। क्योंकि समास का विग्रह हो रहा है तो इसे समास विग्रह कह सकते हैं। और आज हम इस वीडियो में त्रिलोचन या त्रिनेत्र का समास विग्रह और त्रिलोचन या त्रिनेत्र में कौन सा समास होता है के बारे में जानेंगे। तो प्यारे साथियों, वीडियो को पूरा जरूर देखें क्योंकि यहाँ पर अच्छा ज्ञान मिलने वाला है। सबसे पहले हम त्रिलोचन या त्रिनेत्र का सामासिक शब्द का समास विग्रह कर लेते हैं। तो दोस्तों, त्रिलोचन या त्रिनेत्र का समास विग्रह होता है तीन नेत्रों वाला अर्थात शिव, यानी जब त्रिलोचन या त्रिनेत्र का समास विग्रह किया जाता है तो तीन नेत्रों वाला अर्थात शिव बनता है। अब हम जान लेते हैं कि त्रिलोचन या त्रिनेत्र शब्द में कौन सा समास होता है, तो आइए जानते हैं। दोस्तों, त्रिलोचन या त्रिनेत्र में बहुव्रीहि समास होता है। हमें कैसे पता चलेगा कि त्रिलोचन या त्रिनेत्र में बहुव्रीहि समास है? तो यह जानने के लिए आपको बहुव्रीहि समास की परिभाषा या बहुव्रीहि समास किसे कहते हैं पता होना जरूरी है। तो दोस्तों, आइए जान लेते हैं बहुव्रीहि समास किसे कहते हैं या बहुव्रीहि समास की परिभाषा क्या होती है। बहुव्रीहि समास को समझने के लिए आपको पांच तरह की बातों का ध्यान रखना चाहिए, तभी आप बहुव्रीहि समास को समझ सकते हैं। वह है, इस समास में पहला या दूसरा दोनों ही पद प्रधान नहीं होते। इस समास में अन्य तीसरा पद प्रधान होता है। समस्त पद अन्य पद को व्यक्त करता है। इस समास का समास विग्रह वाक्यात्मक होता है, यानी एक वाक्य के रूप में होता है। समास विग्रह करने पर वह, जिसका, जिसकी, वाला, जो है आदि शब्द आते हैं। बहुव्रीहि समास के कुछ ऐसे प्रसिद्ध उदाहरणों के बारे में जान लेते हैं जो बार-बार अनेक तरह की परीक्षाओं के अंदर पूछे जा रहे हैं। तो बहुव्रीहि समास के ऐसे उदाहरण है आशुतोष, आशु शीघ्र प्रसन्न होता है जो अर्थात शिव।
नंबर टू है चंद्रचूड़, यानी चंद्र है चूड़ यानी ललाट पर जिसके अर्थात शिव। शूल पाणी, शूल यानी त्रिशूल है पानी में जिसके अर्थात शिव। गरुड़ ध्वज, वह जिसके गरुड़ का ध्वज है अर्थात विष्णु। चक्र पाणी, चक्र है पानी में जिसके अर्थात विष्णु। इस तरह से दोस्तों आपको एक बार फिर से बता देते हैं कि त्रिलोचन या त्रिनेत्र का समास विग्रह तीन नेत्रों वाला अर्थात शिव होता है और trilochan या त्रिनेत्र में समास बहुव्रीहि समास होता है। अतः हम आशा करते हैं कि आपको त्रिलोचन या त्रिनेत्र का समास विग्रह समझ में आया होगा। अगर आपका किसी भी तरह का प्रश्न हो तो आप अपना प्रश्न कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, क्योंकि हम सभी विद्यार्थियों को उनके प्रश्न का उत्तर देते रहते हैं। और अंत में आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, क्योंकि हम ऐसा ही अध्ययन यहाँ पर करवाते रहते हैं।